जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। किसी का दिल दुखाना समुद्र में फेंके गए पत्थर के समान है। वो पत्थर समुद्र में कितना गहरा जाएगा, इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता है। आपको भी किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए, स्पेशली अपने माता पिता का, क्योंकि उन्होंने आपकी हर इच्छा पूरी करने के लिए अपनी हर इच्छा को मार डाला। खुद भूखे रहे और आपका पेट भरा। किसी की मजबूरियों पर मत हंसिए, क्योंकि कोई मजबूरी खरीद कर नहीं लाता। डरिए वक्त की मार से, क्योंकि बुरा वक्त किसी को बताकर नहीं आता। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के 8 अप्रैल 2020 राशिफल की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज आपके लिए शुभ अंक रहेगा छः और शुभ रंग रहेगा केसरिया। आइए बात करते हैं डेली राशिफल के बारे में। आज आपकी कोई बड़ी समस्या सुलझ सकती है और आज आप अपने मन की बात किसी से शेयर कर सकते हैं। आज आपके पास काम ज़्यादा रहेगा, जिसकी वजह से आप दिन भर बिजी रहेंगे। आज आपके मन में भविष्य को लेकर कोई शंका उत्पन्न हो सकती है। जो शंका है उसे छोड़ दीजिए, आपके लिए सब ठीक रहेगा। आज आपके परिवार के लोग या फिर घर के छोटे बच्चे आपसे खर्चा करवाएंगे। दोस्तों, आज हनुमान जयंती है और इसके साथ ही चैत्र पूर्णिमा भी है। हनुमान जी ने आज आप पर अपनी कृपा बरसा दी है। चारों तरफ से धन लाभ होने के योग बनेंगे। परिवार में शुभ कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। कोई मांगलिक कार्यक्रम भी आज आपके घर में आयोजित किया जा सकता है। भाई बहन को सुख प्राप्त होगा। नए कार्य या फिर नए उद्योग लगने का योग बन रहा है। भविष्य के लिए थोड़ी चिंता सता सकती है। अपने मन में नेगेटिव विचार बिल्कुल ना लाएं। आज आपके गोपनीय शत्रु आप पर हावी होने की कोशिश कर सकते हैं, सतर्क रहिएगा। माता का स्वास्थ्य चिंतनीय रहेगा, ज़रूरत है उनका ध्यान रखने की। पैतृक संपत्ति प्राप्त होने में विलंब हो सकता है और कार्यक्षेत्र में आपका प्रभाव बढ़ेगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो आज के दिन आपके ऊपर हनुमान जी की विशेष कृपा बरसने वाली है। चारों तरफ से धन लाभ ही लाभ होने वाला है। दोस्तों, आज आपके लिए विशेष उपाय ये रहेगा कि श्री हनुमत शहर शस्त्र का पाठ करें, आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।